हेलो स्टूडेंट, कैसे आप सब? आशा करता हूँ सभी बच्चे फिट और फाइन होंगे। बच्चों इस वीडियो में हम लोग exercise 7c start करने जा रहे हैं, लेकिन एक मिनट ठहर जाओ, हम लोग इसमें ना क्वेश्चन वगैरह कुछ सॉल्व नहीं करेंगे। देखो होता क्या है कि इसमें जो हमारा exercise 7c है ना, इसमें पूरे के पूरे जितने भी क्वेश्चन है वो पैरेलल लाइन से ही रिलेटेड हैं और इसके बारे में आपको जो बेसिक जानकारी है वो क्लास सेवन में दी जा चुकी है। पैरेलल लाइन के बारे में अपने क्लास सेवन में पढ़ रखा है, लेकिन होता क्या है ना कि कई बार बच्चे सेवन में मैथ को हल्के में लिए रहते हैं और नाइन्थ में आकर के जब वो थोड़ा सीरियस होते हैं पढ़ाई को लेकर के, तो वो जो बेसिक सी चीज़ें दी रहती है सेवन में ना, वो भूल जाते हैं। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि कुछ पॉइंट्स हैं पैरेलल लाइन से रिलेटेड, कुछ एंगल्स का जो हमारा थ्योरी है वो मैं आपको थोड़ा समझा दूँ, यानी कि थोड़ा इंट्रो हम लोग ले लेते हैं इस एक्सरसाइज के इस वाले वीडियो में, और फिर अगले जो वीडियोस होंगे उसमें हम लोग लाइन से जितने भी क्वेश्चन दिए हुए हैं सभी को सॉल्व करेंगे। और वही जो पॉइंट्स हैं ना जो मैं आपको समझाने जा रहा हूँ, उसी से रिलेटेड ही जितने क्वेश्चन है, लगभग लगभग जो क्वेश्चन है उसी से सॉल्व होंगे, उससे बाहर नहीं आने वाला। ठीक है, तो आइए वो पॉइंट्स कौन से हैं ये मैं आपको बेसिक इंट्रो वाले वीडियो में, यानी कि इसके आगे पार्ट में समझा देता हूँ। तो देखो यहाँ पर मैंने कुछ तीन पॉइंट्स लिखे हैं, लेकिन इन पॉइंट्स को समझने के लिए सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि पैरेलल लाइन किसको बोलते हैं। बहुत सारे बच्चों को पता होगा, वेरी गुड, लेकिन कुछ बच्चों को नहीं पता, तो देखो जल्दी से मैं बता देता हूँ कि जब दो लाइन एकदम ऐसे सीधे रेखा में जाते हों, यानी एकदम ऐसा सीधा जाते हों कि एक दूसरे को वो कहीं पर भी कट ना करे। एकदम सिंपल लैंग्वेज में समझना, मैथ का ज़्यादा टर्म यूज़ नहीं करेंगे, बस ये समझो कि जब कभी भी दो लाइन हो, दोनों को आप कितना ही आगे बढ़ा लो, अगर वो दोनों एक दूसरे को कट नहीं कर रहे, इसका मतलब वो दोनों क्या आपस में पैरेलल हैं, उनके बीच की जो डिस्टेंस है ना हर जगह बराबर होगी। अगर यहाँ पर आप देखोगे टू सेंटीमीटर है तो यहाँ भी टू सेंटीमीटर होगा, यहाँ भी टू सेंटीमीटर होगा, और लाइन को आगे बढ़ाते जाओगे ना तो हर जगह उनका डिस्टेंस बीच में टू सेंटीमीटर ही आएगा, कम कहीं पर भी नहीं होगा। तो उस टाइप से जो लाइन होती है उसको हम लोग पैरेलल लाइन बोलते हैं। तो ये मैंने दो पैरेलल लाइन बना लिया। अब अगर मान लेते हैं कि एक तीसरा लाइन आया और इन दोनों लाइन को ऐसे कट करके चला गया, तीर की तरह करके इन दोनों लाइन को ऐसे कट कर गया, तो इसको भी बोला जाता है ट्रांसवर्सल। जैसे ये दो लाइन जो थे ये पैरेलल थे, और जो लाइन कट कर देता है ना इन दोनों लाइन को, उसको बोला जाता है ट्रांसवर्सल। ध्यान रखना इसको। अब जो कट कर गया है तो इसके वजह से क्या हुआ, कई सारे एंगल बन गए। जैसे देखो एक एंगल यहाँ पर बन रहा है, एक इधर बन रहा है, एक इधर बन रहा और एक इस साइड बन रहा। सेम उसी तरीके से नीचे वाले लाइन के साथ भी होगा, यहाँ पर भी बनेगा, यहाँ भी बनेगा, यहाँ पर भी बनेगा और यहाँ पर भी बनेगा। तो टोटल हमारे पास यहाँ पर एट एंगल बन जाते हैं। जब कभी दो पैरेलल लाइन दिया हो और एक ट्रांसवर्सल उनको कट कर देना, तो टोटल वहाँ पर एट एंगल बनते हैं, ये ध्यान रखना। अब इन्हीं एंगल के बारे में आपको यहाँ जानना जरूरी है, अगर ये समझ गए तो पूरा हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। देखो पहला, जैसे पहले सबसे पहले तो मैं इनका कुछ नाम दे देता हूँ ताकि आपको जब मैं समझाते जाऊँ तो आपको समझ में आते जाए कि मैं किस एंगल के बारे में बात कर रहा। जैसे मान लो ये हमारा पहला एंगल हो गया, ये हमारा दूसरा एंगल है, ये तीसरा एंगल है और ये एंगल नंबर फोर है, ये फाइव है, ये सिक्स है, ये सेवन है और ये एट है। सभी एंगल का हमने नाम दे दिया। अब समझो कि करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होता है, जिसको मैंने लिखा है ना कि करस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल, तो करस्पॉन्डिंग एंगल कहते किसको हैं। तो यहाँ पर ये लाइन था और ये लाइन था, ये ट्रांसवर्सल कट किया ना, तो बस ये समझ जाओ कि इस जगह पर दूसरे वाले लाइन पे जो एंगल बनेगा ना उसको ही आपस में करस्पॉन्डिंग एंगल कहेंगे। जैसे इस लाइन के यहाँ पर हमारा एंगल नंबर वन बन रहा है और इस लाइन के उसी जगह पर हमारा एंगल नंबर फाइव बन रहा है, तो ये वन और फाइव ही क्या होगा, आपस में इक्वल होगा। इसको मैं यहाँ पर लिख भी देता हूँ, angle one is equal to angle number five.
सेम टू सेम उसी तरीके से जो जो एंगल जहाँ जहाँ पर बना है, जैसे देखो इस लाइन के लेफ्ट में ये वाला एंगल बना और यहाँ पर भी लेफ्ट में ये वाला एंगल बना, यानी टू और सिक्स भी क्या होगा आपस में इक्वल होगा। तो angle two is equal to angle number six, यही करस्पॉन्डिंग एंगल कहलाते हैं। उसी तरीके से थ्री है और नीचे को इस लाइन के नीचे साइड में लेफ्ट में जो एंगल बना है वो थ्री बना है, तो इस लाइन के नीचे साइड में लेफ्ट में जो एंगल है वो कौन सा है, वो सेवन है। तो थ्री और सेवन क्या होगा आपस में इक्वल हो जाएगा, तो angle three is equal to angle number seven. और जो लास्ट में कौन कौन से बच गया, इस लाइन के नीचे में जो राइट साइड में बच गया ये वाला, तो ये राइट वाला एंगल और नीचे का ये राइट वाला एंगल, यानी फोर और एट, ये दोनों भी आपस में क्या है, करस्पॉन्डिंग एंगल्स हैं और ये भी आपस में इक्वल हैं। यहाँ पर आप लिख दो angle number four is equal to angle number eight, ठीक है। तो समझ में आ गया करस्पॉन्डिंग एंगल क्या होता है और करस्पॉन्डिंग एंगल आपस में इक्वल होते हैं। अगर ये हमारा 50 डिग्री होगा तो ये भी 50 डिग्री होगा, ये सब ध्यान रखना, आगे चल करके काम आएगा अभी एक्सरसाइज जब सॉल्व करेंगे तब। आते हैं दूसरे वाले पॉइंट में, यहाँ पर मैंने लिखा है कि alternate interior angles are equal, यानी जो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल होते हैं वो भी आपस में इक्वल होते हैं। तो अब अल्टरनेट इंटीरियर किसको बोलते हैं, सबसे पहले तो समझो इंटीरियर क्या होता है। इंटीरियर मतलब अंदर, जैसे ये दो लाइन थे ना, तो इनके अंदर में जैसे ये जो इलाका है ये क्या हो गया, अंदर का इलाका हो गया, और इधर जो है ये बाहर का इलाका हो गया। तो जो अंदर का इलाका है, अंदर का जो एरिया है ना, इसमें जो एंगल बने हैं उनको इंटीरियर एंगल बोलते हैं। जैसे थ्री फोर फाइव और सिक्स, ये क्या है आपस में इंटीरियर एंगल है। और अल्टरनेट का मतलब क्या है कि उल्टे साइड में, बस समझ लो सिंपल लैंग्वेज में कि यहाँ पर अगर इधर थ्री बन रहा है तो इसके उल्टे साइड में, जैसे ये लेफ्ट में बना है तो राइट में इंटीरियर एंगल कौन सा है, ये फाइव है, तो ये थ्री और ये फाइव, यही दोनों आपस में क्या कहलाएंगे, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल कहलाएंगे। तो ये दोनों आपस में इक्वल होंगे। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ angle number three is equal to angle number five. और सेम उसी तरीके से इधर फोर बन रहा है राइट में और नीचे वाले में लेफ्ट में जो सिक्स बन रहा है, ये दोनों भी आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो ये और ये इक्वल हो गया, तो angle number four is equal to angle number six. तो alternate interior angles are equal, ठीक है। लास्ट में आ जाते हैं कि sum of consecutive interior angle is 180। जैसे आपने एक सिंपल सा रूल पढ़ा था पहले वाले एक्सरसाइज में कि एक सीधा लाइन होता है तो उसके में जितने भी एंगल बनेंगे, यानी अगर एक ऊपर में अगर एंगल बन रहा है चांद की तरह तो उसको आप कितनों पार्ट में कट कर दो, उसका जो सम निकलेगा वो कितना निकलेगा, 180 निकलेगा। जैसे ये टू नंबर को और वन नंबर को ऐड करेंगे तो 180 निकलेगा। उसी तरीके से थ्री और फोर को ऐड करूँगा तो भी 180 आएगा। फिर आप देखो इधर भी सीधा लाइन जा रहा है तो टू और थ्री उसके ऊपर में है तो टू और थ्री को ऐड करूँगा ना तो भी 180 आएगा। यानी सीधे लाइन में जब एंगल बनते हैं तो उसको हम लोग लीनियर पेयर बोलते हैं और 180 डिग्री का वो बनता है। उसी तरीके से जो कंसेक्यूटिव इंटीरियर एंगल होते हैं, अब कंसेक्यूटिव इंटीरियर एंगल किसको बोलेंगे कि जो सामने सामने हो। जैसे देखो ये थ्री हमारा अंदर में है इंटीरियर और सिक्स इंटीरियर, और दोनों क्या है सामने है। अगर अपोजिट साइड में है तो अल्टरनेट और सामने है तो कंसेक्यूटिव। तो थ्री और सिक्स का अगर अपन सम निकालेंगे ना तो वन एटी निकलेगा। यहाँ पर जैसे मैं लिख देता हूँ कि angle number three sorry plus करेंगे अगर इसमें हम लोग एंगल नंबर सिक्स, तब हमारा जो आंसर निकलेगा वन एटी डिग्री निकलेगा। इसका भी आगे चल करके यूज़ अभी होने वाला है, तो ये भी ध्यान रखना। सेम उसी तरीके से फोर और फाइव भी जो है आपस में ये क्या है, कंसेक्यूटिव इंटीरियर एंगल्स हैं। तो इनका भी अगर अपन सम निकाले एंगल नंबर 4 और एंगल नंबर 5 का ना, तो ये भी 180 डिग्री ही निकलेगा। तो ये कुछ बेसिक से पॉइंट हैं, तीन पॉइंट, इनको एकदम दिमाग में अच्छे से फिट कर लो। मैक्सिमम क्वेश्चन इन्हीं पॉइंट्स के थ्रू बनेंगे, कुछ क्वेश्चन में हमको थोड़ा सा आगे पीछे करना पड़ेगा, वहाँ पर जो हमको जरूरत पड़ेगा ना वो मैं आपको वहीं पर समझा दूंगा, क्योंकि वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मेन जो इंपॉर्टेंट है ये तीनों पॉइंट है। आई होप आपको एकदम तीनों अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कुछ भी डाउट हो तो मुझसे आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर जो आगे एक्सरसाइज अब दिया हुआ है question number 1 2 3 बहुत सारे क्वेश्चन है, उनको अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करना सीखेंगे। Thank you for watching.